हे दोस्तों, स्वागत है आज के electrc scooter के वीडियो में। दोस्तों आज बात करने वाले हैं simple energy dot one electric scooter के बारे में, जो कि Simple Energy कंपनी ने 15 दिसंबर को बेंगलोर में लॉन्च किया था। तो ये जो electrc scooter है नई है, अभी मार्केट में लॉन्च किया हुआ है, किसी को डिलीवर नहीं किया गया है। इसी वजह से बहुत सारे लोग इसमें सर्च कर रहे हैं कि इसकी रेंज, इसकी battery capacity, charging time, motor और डिलीवरी कब किया जाएगा, वो सारे कुछ, लेकिन कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिल रहा है। लेकिन आज के इस वीडियो में आपको ये सारे इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और मैं एक आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप इस चैनल में नए आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को में सेट जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त लिए बात करते हैं simple energy dot one electric scooter की रेंज से। इस electrc scooter में आपको एक सौ इक्यावन किलोमीटर का रेंज जो है देखने को मिलता है, क्योंकि इसमें जो है 3.7 किलोवाट का लिथियम आयन Battery जो है लगाया गया है। और ये जो Battery है दोस्तों, ये पुराने electrc scooter की Battery का जैसा नहीं है, ये नए ज़माने का Battery है जिसमें आपको पानी लग जाए या कुछ भी गंदा वगैरह पड़ भी जाए तो कोई भी दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो आपको टेंशन जो है थोड़ा सा ख़त्म हो जाता है, क्योंकि नए नए जो लॉन्च होते हैं उसमें नए नए टेक्नोलॉजी का जो है इस्तेमाल किया जाता है और इससे जो है होता है वो ज़्यादा सिक्योर माना जाता है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप इस electrc scooter को अपने घर में चार्ज करते हैं इसके चार्जर के माध्यम से, तो अप्रोक्स जो है आपको पाँच से साढ़े पाँच घंटे का टाइम जो है लगने वाला है। और इस electrc scooter में आपको साढ़े आठ किलोवाट का मोटर जो है देखने को मिलेगा, जिससे 72 यानी कि बहत्तर एन एम का टॉर्क जो है ये मोटर उत्पन्न कर सकता है। और इसमें जितना पावरफुल मोटर लगाया गया है उसी हिसाब से इसकी जो टॉप स्पीड है वो 105 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड आपको देखने को मिलेगी। यानी कि ये electrc scooter लगभग जो है 105 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड के साथ आप आसानी से चला पाओगे। और अगर आप ये electrc scooter परचेस करते हो, अगर चलाने का प्रयास करते हो, तो आपको ड्राइविंग लाइसेंस की आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि मैं बता दूं दोस्तों कि आरटीओ के अनुसार किसी भी टू व्हीलर, चाहे वो पेट्रोल हो या फिर इलेक्ट्रिक हो, अगर उसकी टॉप स्पीड 25 किलोमीटर प्रति घंटे की टॉप स्पीड से ज़्यादा रहती है, 26 रहती है, तो भी आपको जो है ड्राइविंग लाइसेंस अनिवार्य है, तभी आप ये electrc scooter हो या पेट्रोल बाइक या स्कूटर हो, आप उसे चलाने के लिए ऑथराइज हो पाओगे। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि इसकी टॉप स्पीड 105 है, तो आपको ड्राइविंग लाइसेंस की आवश्यकता पड़ने वाली है। इसके अलावा बात करते हैं इसकी ब्रेकिंग सिस्टम वगैरह के बारे में, तो इसमें फ्रंट और बैक दोनों में जो है डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है। तो इसकी ओवरऑल लुक जो है आपको दूसरे electrc scooter या दूसरे इलेक्ट्रिक बाइक से ज़्यादा अच्छा देखने को मिल जाएगा।
इसके अलावा इसकी जो है 35 लीटर का बूट स्पेस आपको इसके अंडर सीट स्टोरेज में देखने को मिल जाता है। और ये जो electrc scooter है छः कलर वेरिएंट में देखने को मिलता है, लेकिन अभी जो अभी जो फिलहाल चार कलर वेरिएंट में ही बनाया गया है, जो कि आती है black, red, blue and white. लेकिन कंपनी जो है इसमें और दो कलर ऐड करती है, जो कि है brazen X and light X. लेकिन अभी जो है इसका सिर्फ फोटो और इमेज है। कंपनी चार ही कलर का जो है इलेक्ट्रिक बाइक जो है बना रही है और आने वाला समय में दो कलर वेरिएंट और भी ज़्यादा एड ऑन किया जा सकता है। बात करते हैं इसकी फीचर्स की ओर से, तो फीचर्स जो है आप दूसरे electrc scooter में जो भी सिंपल वन में हो या फिर ओला में हो, कोई भी electrc scooter में देखते होंगे, वो सारे फीचर्स आपको इसमें इनबिल्ड जो है देखने को मिल जाएगा, तो कोई भी परेशानी नहीं है। लेकिन दूसरे electrc scooter में आप देखते होंगे कि सेवन इंच का टी एफ टी डिस्प्ले जो है लगाया गया है, जो कि मोबाइल के शेप यानी कि स्क्वायर शेप में आपको देखने को मिलता है। लेकिन इस electrc scooter में जो है इसका डिस्प्ले जो है बहुत ही शानदार और गेमिंग लुक वाला डिस्प्ले जो है लगाया गया है, जो कि हमेशा जो है ऐसा लगेगा जो आपको दूसरे electrc scooter में देखने को नहीं मिलेगा। इसमें साइड बेजल्स, कट्स वगैरह, डिजाइन वगैरह इसकी डिस्प्ले में भी लगाया गया है, जिससे इसका ओवरऑल लुक दूसरे electrc scooter के मामले में काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। चलिए दोस्तों बात करते हैं इसकी Price के बारे में। तो इस electrc scooter का एक शोरूम Price 99,999 रुपीस रखी गई है, यानी कि ओवरऑल एक लाख रुपया में ये जो electrc scooter है एक शोरूम Price आप परचेस कर पाओगे। लेकिन इसमें आपको परचेस करने टाइम आरटीओ प्लस इसका इंश्योरेंस जो है अलग से पे करना पड़ेगा, जिसमें ये टोटल Price एक लाख बीस या एक लाख पच्चीस हज़ार रुपया अप्रोक्स जो है चली जाएगी। तो ये थी दोस्तों simple energy dot one electric scooter का पूर्ण और पूरी वीडियो, जो कि दूसरे जगह आपको देखने को नहीं मिलेगी। हाँ, एक टॉपिक जो है छूट गया है, वो इसकी Delivery जो है कब की जाएगी। तो आप जानते हैं कि Simple Energy जब जो है electrc scooter launch करती है तो थोड़ा सा डिले करती है Delivery करने में, क्योंकि इसका डिमांड जो है दूसरे इलेक्ट्रिक के दूसरे electrc scooter के मामले में कुछ ज़्यादा ही रहता है। तो ये जो electrc scooter है आपको जुलाई या अगस्त में जो है कंपनी जो है डिलीवर करते हुए दिख जाएगी। जी हाँ, जुलाई या अगस्त यानी कि 2024 में। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो I hope आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिए होंगे, बेल आइकन को मैं सेट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक टेक केयर।